हेलो फ्रेंड्स, वायरल विवेक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार, चलिए आज फिर डिस्कस करते हैं Nifty bank Nifty market analysis को लेके कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। और उसके पहले मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे एक एक अपडेट दिखाना चाहूँगा। कल मैंने शेयर किया था, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। एक्चुअल में क्या हुआ था कि कल आ, मैंने वीडियो डाल के बनाया था। अगर किसी ने वीडियो देखा होगा तो उनके लिए तो बहुत हेल्पफुल हुआ होगा, नहीं देखा होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद वीडियो में मैंने इन्फी के कुछ लेवल्स शेयर किए हुए थे। सोलह सौ चार पाँच रुपये की क्लोजिंग मिली थी इन्फी की, और मैंने बोला था कि सोलह सौ पाँच के नीचे अगर पाँच छः रुपये नीचे भी खुलता है तो आप वहाँ पे इन्फी को शॉर्ट कर सकते हैं। टारगेट मैंने वन फाइव थ्री वन का दिया हुआ था, तो उस टारगेट के साथ आप उसको शॉर्ट कर सकते थे और अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता था। और एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो इन्फी वन फाइव नाइन एट पे खुला था और वन फाइव नाइन एट पे खुलने के बाद इन्फी ने जो लो लगाया था वो वन फाइव सिक्स जीरो का लो लगाया था, यानी थर्टी एट रुपीज़ का प्रॉफिट कल इंट्राडे में मिल गया था। इनफैक्ट मैंने थर्टी थर्टी वन रुपीज़ पे और इंट्राडे प्रॉफिट बुक भी करा दिया था। बट अगर किसी ने इन्फी का पोजीशन होल्ड करके रखा है अभी भी तो वो वन फाइव थ्री वन के टारगेट्स के लिए होल्ड कर सकते हैं। बट हाँ, स्टॉप लॉस बिल्कुल प्रॉफिटेबल जोन में ट्रेड ट्रेल कर लेना है, ताकि अगर रिवर्स जाता भी है मार्केट, इन्फी रिवर्स जाता भी है तो उनको कोई बड़ा लॉस ना हो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ अगर रिवर्स भी जाएगा तो आपको कुछ प्रॉफिट में ही निकलेंगे। अदरवाइज थर्टी पॉइंट का जो कल प्रॉफिट था, अगर फ्यूचर्स में देखा जाए तो नौ हज़ार रुपये का प्रॉफिट था, जो कि कम नहीं होता है। ठीक है, तो नौ हज़ार दस हज़ार रुपये अगर आप इंट्राडे में कमा ले रहे हैं तो वो आपका दो तीन दिन का इनकम हो गया, तो वो बहुत अच्छी चीज़ होती है। उसके अलावा अगर फॉलो अप सेलिंग आज मिलती है तो फिर हो सकता है कि आज इंट्राडे में वन फाइव थ्री वन का टारगेट भी आपको मिल जाए। ठीक है, तो ये एक अपडेट था। उसके साथ ही मार्केट से रिलेटेड मैंने एक अपडेट डाला था, नौ पचास में मैंने बोल दिया था कि एक्सपेक्टिंग साइडवेज मार्केट और ट्रेडिंग इन स्मॉल रेंज, और बिल्कुल आ, ये मैंने डाला था फोर्टी वन फाइव सेवेंटी के आसपास। और अगर आप देखेंगे तो सिर्फ तीन सौ पॉइंट के रेंज में ही मार्केट घूमता रह गया, और कैंडल भी आप देख सकते हैं डोजी टाइप का कैंडल बना हुआ है बैंकनिफ्टी में, और ये बिल्कुल भी साइडवेज था कल का मार्केट। तो अभी आज क्या हो सकता है, आज हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, चलिए डिस्कस करते हैं। तो कल के कल का जो भी प्लान था वो मैंने आपको बता दिया शॉर्ट में। अब आज हम क्या कर सकते हैं, आज हमारा दो स्ट्रेटजी होगा। एक्चुअल में आ, देखा जाए तो एक जो स्ट्रेटजी मैं बताऊंगा वो बहुत बेस्ट है, उसके अकॉर्डिंग अगर हमें ट्रेड मिलता है तो बहुत अच्छी चीज़ होगी और वो होना भी चाहिए। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो बजट डे का जो इनसाइड कैंडल था वो अभी तक ना हाई क्रॉस हुआ है ना लो क्रॉस हुआ है, उसके अंदर ही कैंडल्स बन रहे हैं कंटिन्यू। ठीक है, तो बजट डे का जो वाइल्ड कैंडल था पच्चीस सौ पॉइंट का, उस पच्चीस सौ पॉइंट के अंदर ही मार्केट घूम रहा है। तो अभी हो क्या रहा है, अभी जो प्रीवियस दो ग्रीन कैंडल्स थे उसका ब्रेकआउट कल मिला था, ब्रेकआउट मिलने के बाद वो वहाँ पे सस्टेन भी कर रहा है बैंकनिफ्टी। ठीक है, सस्टेन इन द सेंस वहाँ पे टिका हुआ है।
एंड अभी होता क्या, हम नेगेटिव सिनेरियो में कब जाते, अगर कल एक बड़ा रेड कैंडल बन जाता तो हमारा सिनेरियो नेगेटिव हो जाता, जो मैंने ऑलरेडी आपको लेवल्स बताए हुए था, इकतालीस हज़ार दो सौ का जो लेवल है उसके नीचे अगर मार्केट जाता है तो फिर हम नेगेटिव हो जाएँगे, फिर हम वहाँ पे शॉर्ट करके चल सकते हैं, ठीक है। ये तो एक सिनेरियो था। दूसरा सिनेरियो था फोर्टी वन फाइव फोर्टी, ये लेवल क्रॉस करेगा तो हम बाई करेंगे। हमारा फर्स्ट टारगेट forty one eight hundred होना चाहिए था, सेकंड टारगेट forty two thousand होना चाहिए था। तो कल ऑलमोस्ट हमें फर्स्ट टारगेट मिला था, क्योंकि जो हाई लगा था वो forty one seven twenty four के आसपास का लगा था शायद, हाँ exactly forty one seven twenty four का हाई लगा था कल। तो साठ पॉइंट से हमारा आ, आ, मतलब टारगेट मिस हुआ था एंड उसके बाद एस एल हिट हुआ था जाके, ठीक है, क्योंकि हमने एस एल डिसाइड किया था कि चालीस से साठ पॉइंट का एस एल होगा, उससे ज़्यादा एस एल नहीं होगा। आज हम लोग ट्रेड कैसे करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है आज का ये डोजी कैंडल। अगर ये डोजी कैंडल का हाई ब्रेक होता है, हम डोजी कैंडल के हाई ब्रेक होते ही एक ट्रेड बना सकते हैं बाई साइड के लिए। फोर्टी टू थाउजेंड हमारा इनिशियल टारगेट हो जाएगा, ठीक है। या फिर आप आज के दिन वेट भी कर सकते हैं। रीज़न क्या है, यहाँ पे दो सिनेरियो हो सकता है। ये डोजी कैंडल का अगर लो ब्रेक होता है तो एक सेलअप देखने को मिलेगा, डोजी कैंडल का अगर हाई ब्रेक होता है तो एक बाइंग मोमेंटम देखने को मिलेगा। नॉर्मली होता क्या है, जब भी ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट होने के बाद जब डोजी कैंडल्स बनती हैं तो डोजी कैंडल्स बनने का मतलब क्या होता है कि वहाँ पे मार्केट होल्ड कर रहा है, मार्केट डिसाइड नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और होल्ड करने का मतलब क्या है, अगर गिरना रहता है तो मार्केट वहाँ पे बड़ी कैंडल बना के सेम डे वो ब्रेकआउट फेल कर देता है। बट यहाँ पे हम ये नहीं बोल सकते कि ब्रेकआउट फेल हुआ है। अगर हम आवरली चार्ट पे जाके देखें तो और आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। देख सकते हैं ब्रेकआउट तो हुआ है, ठीक है, और अब ये कोशिश करेगा फोर्टी टू थाउजेंड का जो स्विंग है उसको क्रॉस करने का। और ब्रेकआउट होने के बाद क्या हुआ है, ये सेम रेंज में घूम रहा है मार्केट, यानी कल पूरा दिन एक ही रेंज में मार्केट घूमा हुआ है, ठीक है, ना ऊपर गया है ना नीचे गया है। तो अभी हमें क्या करना है, इस रेंज को मार्क कर लेना है, up side and down side. इसको हम और क्लैरिटी के लिए फिफ्टीन मिनट चार्ट पे चलते हैं तो हमें क्लियर कट रेंज मिल जाएगा, ठीक है। ये हमारा एक रेंज है, अपर रेंज क्या है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो अपर रेंज है forty one thousand five forty three, again ये सेम रेंज जो कल का था, आ, कल जो रेंज हम लोग डिसाइड किया था वही रेंज आज भी है। अपर साइड में forty one thousand five forty three या फिर फाइव फिफ्टी मान के चल सकते हैं, और लोअर साइड में आपका forty one thousand two fifty या फिर थ्री हंड्रेड, ये फिफ्टी पॉइंट का रेंज जोन नीचे में है। और मार्केट इस छोटे से रेंज में तो रह नहीं सकता है, दो सौ पॉइंट के रेंज में कहीं ना कहीं ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा। तो हमें जिस साइड भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है हमको उसी साइड के फेवर में ट्रेड करना है। स्टॉप लॉस हमारा सेम चालीस से साठ पॉइंट के बीच का रहना चाहिए, उससे बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रखेंगे हम और उसके साथ ही हम ट्रेड करेंगे। अगर ऊपर forty one thousand five forty market खुलते ही ब्रेक करता है तो हम मार्केट खुलते ही कॉल ले सकते हैं या फिर फ्यूचर्स बाय कर सकते हैं, या फिर forty one thousand three hundred या टू फिफ्टी ब्रेक करता है डाउन साइड में तो मार्केट खुलते साथ ही हम वहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं या फिर फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं या फिर पुट बाय कर सकते हैं। तो इन दो सिनेरियो में से कोई एक चीज़ कर सकते हैं, तीसरा कोई और आइडिया है नहीं। हाँ, एक प्रॉब्लम ये हो सकता है, यहाँ पे आप अगर देखें तो 40,800 एक सपोर्ट है। Forty one three forty one thousand three hundred या टू फिफ्टी अगर देखा जाए तो वो भी एक सपोर्ट है। यानी कि अगर उसके नीचे आता है मार्केट तो वो एक रजिस्टेंस बन जाएगा। नीचे में फोर्टी थाउज़ेंड एट हंड्रेड या फिर अगर आप देखा जाए, हाँ बिल्कुल फोर्टी थाउज़ेंड एट हंड्रेड एक सपोर्ट बन जाएगा। तो हो सकता है अगर इस बीच में मार्केट खुल गया कहीं से भी, गलती से भी, तो मार्केट रेंज बाउंड होने के चांसेस अगेन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। यानी कि हो सकता है कि मार्केट एक दो दिन और टाइम पास करें यहाँ पे और ऑप्शन बायर्स को पैसा ना मिले, तो वो चीज़ हो सकता है, ठीक है, उसमें कोई कोताही नहीं है, वो बिल्कुल भी पॉसिबल है। हमें सबसे अच्छा ट्रेड कब मिलेगा? सबसे अच्छा ट्रेड हमें मिलेगा forty one thousand five hundred के आसपास कहीं खुले, फ्लैट मार्केट ओपनिंग हो, और फ्लैट मार्केट ओपनिंग होने के बाद forty one thousand five forty, five fifty जैसे ही क्रॉस करता है, हम वहाँ पे एक बाइंग साइड का ट्रेड ले सकते हैं और ये बहुत अच्छा ट्रेड होगा क्योंकि हमारे लिए 500 पॉइंट का दरवाज़ा तो खुला हुआ है, ठीक है। एटलीस्ट 300 पॉइंट तो हमें ज़रूर मिलेंगे। 41,800 तक तो मार्केट जाएगा ही जाएगा एंड उसके बाद 41,800 अगर ब्रेक करता है तो फिर हमें 42,000 का भी टारगेट बहुत ही आसानी से मिल सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए हम प्लान करेंगे आज के लिए। अगर नीचे खुल जाता है कहीं से भी, गैप डाउन खुल गया, लेट्स से आपका फ्लैट खुलने के बाद नीचे आ गया forty one three hundred two fifty को क्रॉस कर दिया, तो उस सिचुएशन में हम सिर्फ और सिर्फ एक लॉट के साथ, यानी कि जो भी आपकी कैपेसिटी है उसका 25% के साथ ही आप ट्रेड करेंगे, क्योंकि फिर होगा क्या, वॉलेटिलिटी होने की चांसेस होंगे। और वॉलेटिलिटी इन the sense ऐसा नहीं है कि बड़े-बड़े वॉलेटाइल मूव्स आएंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा, बिल्कुल भी रेंज बाउंड हो जाएगा, 200-300 पॉइंट के रेंज में market up down up down करता रहेगा, क्योंकि नीचे सपोर्ट है, ऊपर रेजिस्टेंस हो जाएगा, तो मार्केट को कहीं जाने का जगह नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस सिनेरियो से बचने के लिए क्या करना है, अगर मार्केट नीचे की साइड ब्रेक होता है तो हम सिंपल जो भी ट्रेड कर सकते हैं उसके 25% क्वांटिटी के साथ ही ट्रेड करेंगे। अगर आप चार लॉट में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ एक लॉट में ही ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग आप ट्रेड कीजिए, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको हो सकता है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।